ये तस्वीर खुशी की है ये तस्वीर उट्षा की है और आज जर्म दिन बनाया जारा है करनाल के संसद संजेब भाटिया का पिछले दिनों उनका कार्यले खुलता है करनाल के जिला सचि वाले में और आज उनका जन्म दिन है तो यहाँ पर बड़े हर्शो उल्लास के साथ बड़ी खुशी के साथ जन्म दिन मनाया जा रहा है हलानकी व्यस्ता होने के कारण खुद संजेब हाटिया यहाँ पर नहीं पहुंचे हैं लेकिन तमाम बीजेपी के नेता चाहे वो जिला अध्यक्षो योगेंद राना या फिर उनके बेटे चांद भाटिया यहाँ पर पहुंचे हुए हैं इसके अलावा और भी तमाम बीजेपी के नेता यहाँ पर पहुं पार आetos हाथा और उन्होंने एक बड़ी जीत हासिल की थी और कई बार वो सुर्ख्यों में रह farmers अपने बयानों को लेकर आज जनुम दिन सेलिब्रेट किया जा रहा है राए्क लट्ड Windows खिलाए जा रहा है कि Google के शेयर कीजिए योगेंद राना जी आज जनम दिन मनाया जा रहा है संसच संजे भाटिया जी का क्या कुछ कहना जाए। हमारे भरके जनता पार्टी के यहां के कारिये करता बड़ी दोन दाम से उनका जनम दिन समना रहे हैं लेकिन हमारे मानिन यह संचद इतने व्यस्त हैं और शंक्ठन के पर्ती इतने अपने आपको हर से मैं यह खुशी है जी खुशी पार्लियमेंट में आज उनका क्वेस्टन लगा हुआ है और आज वो पार्लियमेंट में इस्ते में मवजूद हैं इस बात से पता चलता है कि मानिन यह संचद जी अपने शेतर के परती कितने चींतित हैं हमेशा शेतर की उनती के लिए तरक्की के लिए जिस परकार से वो यहां एक एक बात पार्लियमेंट में उठाते हैं लोगों के किस परकार से अपने शेतर का विकास कर सके ऐसे मानिन यह संचद हमारे जिस परका परदेश में जुम्हारी देता है कभी जमू कस्मीर में कभी अशाम में कभी उत्रपरदेश में ऐसे ही वो हमेशा और हम लोगों के लिए सोभागय साली हैं हम भी कि वो हमारा यहां करणाल जो लोग सब है उसका परदिनी देतों करते हैं मैं आज के उनके जन्वद्रेश के सुप उशर पर प्रम्पिता प्रमात्मा से प्रार्थना करता हूँ के उनको अच्छा रखे और वो दिर गाई हो और उनका मारक देशन हम सब को मिलता रहे हम सब कारिया करता हैं और हो एक जनपरती निदी के रूप में यहां करनाल की लोगों की सेवा कर सकते हैं। एप सान्सक है। कि सेशन चल रहा है क्या खास बात अपने पिता की क्या कौई मोमेंट उर्यक करना चाहिए सिंपल ही है । जैसे मेरे पिता जी हो गए अज उनका जन्म दिन है कल earnedake पिता जी का मेरे दाता जी का जन्म दिन था तो इनकी खुशी होती है कि यह सारे मिल जुल के एक परिवार की तरह आज जनम दिन यह मनाने आगे हमें तो पता भी नहीं था कि यहां पर ऐसा इंतजाम कर रहा है एक बीटे होने के नाते नहीं आगरीक होने के नाते क्योंकिAD पानीपद से आते हैं करना लोकसभा से आते हैं एक नागरिक होने के नाते इस बर्डे पे अपने पिता से आप लोकसभा के लिए क्या गिफ्ट मांगना चाहेंगे लोकसभा के लिए जो तो जनता ने पहले ही आशीरवा दे दिया जो जनता अपने मूँ से कहती है उनके लिए 100% प्रियास करते है लेकिन मेरे को लगता है कि आज उनकी किस्मत ऐसी है कि आज भी वो पार्लियामेड में इस शेतर के लिए कुछ ना कुछ मांगे रहोंगे कुछ इस शेतर की बलाई के लिए कोई ऐसा काम बता ही रहोंगे तो आज उनका कोश्चन लग गया है कोशन भी बड़ी मुश्किल से लगते है पार्लिय मैड में तो ये बगवान के लगते क्रिपाई होगी है आशिरवाद भी मिल गया और शेतर वास्यों का हमेशा प्यार और आशिरवाद हमेशा मिलता रहा है उनके जनम नहीं पे हमें एक खास चीज़ जरूर रखते हैं कि प असाम होता है कभी जम्मु कश्मीर जाना हो कभी आसाम जाना हो पार्टी के लिए कभी पश्मी उत्तरप्रदिश जाना हो वहां के चुनावों में एहम भूमी का सक्री है भूमी का निभाते हुए नजर आते हैं संजे भाटिया लोकसबा का सेशन चल रहा है संसद हैं और वहाँ पर व्यस्तता होने के कारण संसद में मौजूद होने के कारण वो यहाँ नहीं पहुंचें, यहाँ पर उनकी बेटे पहुंचें और यहाँ पर हर्श उल्लास के साथ उनका जन्म दिन मनाया गया है। इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और बाकी तमाम खबरों के लिए आप जुड़े रहें करनाल ब्रिकिंग नियूस के साथ।